उत्तर पदेश की योगी सरकार में, किसानों को मारा गया, किसानों का नरसंगार हुआ, उत्तर पदेश और देश के इतिहास में वो काला दिन है, कि सत्ता धारी लोग किसानों के उपर गाडियां चला रहे हैं, ये तो देश में पहले जनरल डायर करता था, अंग्रेजों की स लगातार भाती जंता पार्टी किसानों का पान करते आ रही है सेकड़ों सेकड़ों किसान ना जाने कितने मर गए इस सरकार को अभी नौजवान अपने कांदे से कांदा मिलाकर किसान की लड़ाई लड़ेगा चात्र कांदे से कांदा मिलाकर लड़ाई लड़ेगा और यह ल कि पहले पुलिश की तोरह लगातार किसानों बरवेथा की गई अब अब मंतरी जो इसमें उतरा हैं मंत्री इंगाली चला दे रहे हूं पूरी की भार्तव प्रड़ाई यह किसान भी रोधी आड़िए ये देश द्रोही लोग हैं याद रखिएगा ये देश द्रोही हैं अगर हिंदुस्तान में किसान की बात नहीं हो सकती तो कहां बात होगी इस देश में इस परदेश में किसान की बात नहीं होगी तो किसकी बात हो चात्र की बात नहीं होगी नौजवान की बात नहीं होगी पैसा लूटा जा रहा है अगर यह उत्तर पदेश में भाती जंदा पार्टी की सरकार जो लगातार किसानों पर नौजवानों पर छाथ्यों पर नयाई कर रही है यह देश द्रोही सरकार है और यह देश द्रोही मुखमंतरी को उत्थी पादेना चाहिए जब जब हमारे नेता जब जब ऐसी परसितिया आई आपको याद होगा पिछले साल भी जब किसानों का अंदोलन हुआ तो यहीं पर पुलिस ने रोकने का काम किया था और उनको गिरतार करने का काम किया था जब जब हमारे नेता सालकों पर संगर्ज के लिए उलरते हैं पु दूरों का किसानों का हक ना मिले उस हक की लड़ाई हम अपने खून पसीने से लड़ेंगे यह जब तक किसानों को न्याय नहीं मिलेगा तब तक यह प्रदर्शन लगाता है चलता रहेगा